एक व्यक्ति ने महात्मा बुद्ध से पूछा, मेरी जिंदगी में इतने दुख क्यूं है? इतनी तकलीफे क्यूं है? इतनी परिशानिया क्यूं है? तो महात्मा बुद्ध ने उससे कहा, पताओ तुम्हें कौन सा दुख है? उसने कहा, मैं अपने कितने दुख आपको बता तो उस व्यक्ति ने कहा, ना मैं अपने रिष्टों से खुश हूँ, ना अपने परिवार से खुश हूँ, ना अपने मन से खुश हूँ, और ना ही अपनी जिन्दगी से खुश हूँ, लगता है ऐसी जिन्दगी से अच्छा है कि मैं मर जाओं, कोई मतलब ही नहीं जीनेगा तो महात्मा बुध्ध ने उस व्यक्ति से पूछा कि बताओ कि तुम्हारे इन सारे दुखों का क्या कारण है तो वो व्यक्ति महात्मा बुध्ध से कहने लगा कि मैं आपके पास इसी लिए तो आया हूँ कि आप बताओ, मेरी सिंदेगी में इतने दुख क्यों है, इन सब का क्या कारण है, महत्मा बुध ने उस व्यक्ति से कहा, जरा घहराई से सोचो, विचार करो, देखो, कहा है तुम्हारा दुख, क्या कारण हो सकता है तुम्हारे दुख का, उस व्यक्ति ने बहुत सोचा, प मोह है, बुद्धा का एक प्रसित कोट है, जो आपने भी सुना होगा, the root of suffering is attachment, आपके सारे दुखों का कारण आपका मोह है, आपके मन का attachment है, आ सकती है, तो उस व्यक्ती ने बुद्ध से कहा, कि मैं समझा नहीं, कि मेरे मन का मोह हर दुख का कारण कैसे हो सकता है, तो महात्मा बुद्ध ने उसे तीन छोटी-छोटी कहानिया सुनाई, पहली कहानी, एक व्यक्ती पेड से चिपक कर चिला रहा था, कि कोई मुझे बचाओ, कोई मुझे इस पेड से चुडाओ, इस पेड ने मुझे पकड लिया है, तो वहां से एक गुरू और शिश्य उसे कहा, कि गुरुदेव इस आदमी की मदद करनी चाहिए, ये इस पेड से चिपक गया है, इसे चुडाना चाहिए, तो उसके गुरू ने अपने शिश्य से कहा, कि इसकी मदद कोई नहीं कर सकता, तो वह शिश्य हैरान होकर पूछने लगा, कि ऐसा क्या है, कि इसकी कौन चुडा सकता है, उसे कौन बचा सकता है, ऐसे ही बुद्ध ने कहा, कि तुमने भी सारे दुखों को खुद ही पकड़ा है, कि ये मेरा है, ये चूट न जाए, ये मेरे पास रहना चाहिए, ये मुझे मिलना चाहिए, और तेरी सारे दुखों का कारण, ये मैं और मेरे का बंधन है फिर बुद्ध ने उसे दूसरी कहानी सुनाई कि जैसे एक मकड़ी वो खुद ही जाला बुनती है और जाला बुनते बुनते एक दिन ऐसा आता है कि वो उस जाले में खुद ही फस जाती है वो चाहा कर भी उस जाले से बाहर नहीं निकल पाती है ऐसे ही तुने भ दुख दे रहे हैं, सारी दुनियों में कुछ भी होता रहे, हमें दुख सुक नहीं होता है, हमें दुख सुक कब होता है, जब हमारे अपने के साथ कुछ होता है, या हमारा अपना हमारे साथ कुछ करता है फिर महात्मा बुद्ध ने उसे तीसरी कहानी सुनाई कि शहद से भरे एक पात्र में एक उड़ती हुई मक्खी गुश जाती है उस शहद की मीठे रस में उसे बहुत आनंद आता है वो बहुत प्रसंद होती रहती है और अगर वो चाहे तो थोड़ा सा शहद का रस लेकर के वहां से उड़ सकती है लेकिन वो उस रस में इतना डूब जाती है इतना खो जाती है कि वो वहां से उड़ना ही नहीं चाहती और उस रस को लेते लेते उसके पंक उसी शहद में फस जाते है फिर जब तक उसका पेट भरता है वो बुरी तरह से उस शहद में फस जाती है फिर वो वहाँ से निकलने की बहुत कोशिश करती है आगे जाती है, पीछे जाती है, दाय जाती है, बाय जाती है पर वो वहाँ से उड़ नहीं पाती है वो फस जाती है उसी में ही ऐसे ही तुने भी अपनी जिंदगी में जिन रिष्टों में आनंद लिया, सुख लिया, शुरू शुरू में तो तुझे बहुत सुखाया और आज वही रिष्टे तुझे दुख दे रहे हैं ऐसे ही जब कोई व्यक्ती जब स्वास्थय की परवा ना करके स्वादिष्ट रसों के पीछे पढ़कर कुछ भी खाने लगता है तो आगे चलकर उसका शरीर खराब हो जाता है, उसकी शरीर में रोग आ जाते हैं ऐसे ही जब मन संसार की भहुत सारी आशाएं कर लेता है, तुझे मन में धन का लोग भाजाता है और फिर चाहे उसे कितना भी धन मिलता रहे, उसकी त्रप्ती कभी भी नहीं होती, वो हमेशा धन से अत्रप्त रहता है और फिर इससे उसके मन में दुख का जन्म होता है फिर उस व्यक्ति को एहसास हुआ कि महात्मा बुद्ध बिलकुल सही कह रहे हैं यही वज़े है मेरे सारे दुखों की, मेरे सारे दुख मेरी ही वज़े से पैदा हुआ हैं मेरे ही मन के मोहों से, अटेच्मेंट से पैदा हुआ हैं फिर उसने महात्मा बुद्ध से दूसरा प्रश्ण किया, कि आपने मुझे कारण तो बता दिया, अब मुझे इसका उपाए भी बताईए। महात्मा बुद्ध ने कहा अगर तुम सारे दुखो से पार होना छाते हो, तो अपने मन को मोह और वास्नाओं से उपर उठा कर प्रेम और संतोष से भरदो क्योंकि जिसके हिर्दय में प्रेम और संतोष का दिया जल गया, उसके मन से मोह और वासनाओं से जन्मे हुए दुख का सारा अंधकार ही दूर हो जाता है, हाला कि ये बात कहने में बहुत आसान है, लेकिन करना बहुत मुश्कल है, लेकिन जो भी व्यक्ति महात्मा कोसलेश को समझ गया न, वो सारे दुखों से पार हो जाएगा, यही कहानी भी हमारे भी जीवन की है, हम हुद ही रिष्टे जोडते हें, और बाद में खुद ही रोते रहते हैं, हम खुद ही प्रेम बढ़ाते हैं, और बाद में खुद ही दुख पाते हैं, घिनके आखिर में वही लोग हमें सबसे ज़ादा दुख पहचाते हैं, हमारा दिल दुखाते हैं, जिनकी खुशी के लिए हम कुछ भी करने को तयार हो जाते हैं, जिनकी खुशी के लिए हम अपनी सारी जिन्दगी कुर्बान कर देते हैं, आखिर में वही हमारे जीवन में दुखो का अंधकार भर देते हैं चाहे वो हमारा परिवार हो हमारे मित्र हो हमारी संतान हो या कोई भी रिष्टा हो जहां पे भी हमने मन के मोह के आसक्ति के अटेश्मेंट के धागे बांध रखे हैं आप गौर करना आपके जीवन में सारा दुख वहीं से आ रहा है तो जो उपाय महात्मा बुद्ध ने उस व्यक्ति से कहा कि मोहो और वासनाओं को त्याक करके अपने हृदय में प्रेम और संतोश को भर दो इस छोटे से उपदेश को अगर हम भी अपनी जिन्दगी में उतार लें तो विश्वास रखना हम जिन्दगी के सारे दुखों से अवश्य पार हो जाएंगे अवश्य पार हो